गुरोह पादोदकं पीत्वा, गुरोह रुच्छिष्ठ भोजनम, गुरु मूर्तेह सदा ध्यानम, गुरु मंत्रम सदा जपेत, गुरु गीता, श्लोक संख्या पंद्रह श्री गुरु का चरुणोदक पीकर, गुरु को पहले भोज्य पदार्थों को समर्पित कर, बाद में उन्हें स्वयम प्रसाद रूप में ग्रहन करें, तथा श्री गुरु के द्वारा दिये गए मंत्र के जप के साथ साथ, गुरु के स्वरूप का ध्यान करें